हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं shweta. Shweta's kitchen में आप सभी का स्वागत है। ये जो मैं सिंपल सी आलू की सब्जी को कलरफुल शिमले मिर्च के साथ बनाई हूं, ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही स्वादिष्ट है और साथ ही इसे बनाना भी आसान है। इसे पकाने के लिए फटाफट कढ़ाई में तेल डालें दो चम्मच। तेल के अच्छे से गर्म होते ही अब इसमें डाल देना है एक चम्मच जीरा। जीरा के चटकते ही अब इसमें ऐड कर देंगे वन फोर्थ चम्मच हींग। जीरा के साथ ही साथ हींग डालते ही अब इसमें जाने की बारी है एक प्याज जिसे बारीक काट ली हूँ। जब ड्राई सब्जी बन रही है तो उसमें क्रिस्पी क्रिस्पी आलू ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैं क्या करती हूँ, प्याज के डालने के एक मिनट के बाद ही आलू भी डाल दूँगी। तो यहाँ मैं तीन आलू को छीलकर इस तरह क्यूब में काट ली हूँ। इसे प्याज के साथ भून लूँगी। जैसे जैसे प्याज लाल होता जाएगा साथ ही साथ आलू भी भून जाएगी और आलू भी गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाएगा। आलू का ऊपर का लेयर क्रिस्पी हो जाएगा तो ये आलू की सब्जी में बहुत ही टेस्टी लगता है। पहले तो आप गैस का फ्लेम हाई रख सकते हो क्योंकि ये तुरंत तो जलेगा नहीं और जल्दी करना है तो पहले आप गैस का फ्लेम हाई रखो और जल्दी जल्दी भूनना इसे स्टार्ट कर दो। जैसे ही थोड़ा हल्का कलर आना स्टार्ट हो जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दो, वरना ये जल सकता है। आलू और प्याज का कलर देख रहे हैं, दोनों का कलर लाल होना स्टार्ट हो गया है। देखिए आलू के ऊपर अच्छा सा क्रिस्पी सा लेयर आ गया है। अब इसमें ऐड करने की बारी है अदरक लहसुन की। तो यहाँ मैं एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और हाफ चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अब गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और तब तक पकाएं जब तक अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकल ना जाए। अब इस स्टेज पे डालेंगे सूखे मसाले। तो यहाँ मैं हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब कुछ मिनटों के लिए सूखे मसाले को भी भून लेना है। मसालों के भूनते ही अब इसमें डाल दूंगी दो बारीक टमाटर जिसे बारीक चॉप कर ली हूँ और साथ ही साथ इसमें वन टीस्पून आमचूर पाउडर। और टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए उसके लिए इसी टाइम पे ऐड करूँगी नमक। आलू में टमाटर, नमक और आमचूर पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करते ही टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए उसके लिए इसे ढक्कन लगा के पकाऊंगी ताकि टमाटर जल्दी से पक जाए। और जब इसे कवर करें तो गैस का फ्लेम लो कर दें। पाँच मिनट के लिए मैं इसे कवर करके पकाई। आप देख सकते हैं टमाटर आलू में कैसे मिक्स हो गया है।
आलू ऑलमोस्ट पक चुका है, बस इसी टाइम पे ऐड कर देंगे अपने कलरफुल शिमला मिर्च को, क्योंकि शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है। मैं इस सब्जी में येलो, ग्रीन, रेड तीनों कलर के शिमला मिर्च को यूज़ कर रही हूँ। यदि आपके पास ना हो तो आप सिर्फ ग्रीन वाले भी डाल सकते हो। अब साथ ही साथ यहाँ एक मैं सीक्रेट मसाले डाल रही हूँ, वो है मैगी मसाला मैजिक। इसे आलू शिमला मिर्च की सब्जी का स्वाद दुगना हो जाएगा। शिमला मिर्च और मैगी मसाला को आलू की सब्जी में अच्छी तरह से स्टर कर लें और कुछ देर के लिए इसे एटलीस्ट दो मिनट के लिए इसे ढककर पका लेंगे ताकि शिमला मिर्च थोड़ा सा कुक हो जाए। इसे पूरा नहीं पकाना है, इसका क्रंचीपन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस यहाँ मैं ढककर मीडियम फ्लेम में इसे दो मिनट के लिए पका ले रही हूँ। दो मिनट हो चुका है, लीड हटा लें। देखिए ये हमारी सब्जी रेडी है, बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। ये Aloo Capsicum Ki Sabji कलरफुल है, ये देखने में जितनी अच्छी लगेगी खाने में उतनी भी स्वादिष्ट लगेगी। और देखें बनाना भी इसे कितना आसान था। आलू और कलरफुल शिमला मिर्च का कॉम्बिनेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और सीक्रेट मसाले के बारे में भी बताएं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।